कहावत है कि इश्क और जंग में सब जायज है पर युद्ध की ये तस्वीर है इस कहावत को यूधा साबित कर रही है आश्याने खंदहर में बदल गई है जहां तर जिधर तक नजर जाती है मलबा ही मलबा पिकरा पड़ा है पंपारी और हमले के बाद की ये तस्वीरें लोगों का दर्द बया कर रही है जमीन पर पड़े बच्चों के खिलोने से हमले से तबाही का अंदाजा लगाया जा सकता है इमारतों की देर से निकलती ये लाशें युद का मनजर बता रही है ये तस्वीर कहीं और की नहीं बलकि घाजा के शरणार्थी कैम्प नुसिराद की है इस्रैल पर आरोप है कि उसने सेंटरल घाजा के शरणार्थी कैम्प पर हमला किया है जिसमें 18 से जादा लोगों की मौत हो गई है हलाकि इसरेल ने इस पर कोई टिप बड़ी नहीं की है इसरेल ने गाजा पर ये हमला 23 दिसंबर की रात में किया हमले का वीडियो देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसरेल गाजा का नामुने शान मिटाने में जुटा है इसरेल गाजा के हरे कट्डे पर निशाना बना कर हमला कर रहा है 7 अक्टूबर सिचारी जंग में इसरेल ने गाजा को दुनिया के मैप से हटाने की कसम खाई है इसरेल गाजा के किसी एक जगे को निशाना नहीं बना रहा बलकि वो चुन चुन कर उसकी रीड की हट भी तोड़ने में जुटा हुआ है इसरेल ने गाजा बॉडर पर मौझूद रफा केमपर भी 24 दिसंबर की रात दो बजे के आसपास हमला किया जिसमें कई लोगों की गायल होने की खबर है उत्तरी गाजा की बड़ी इमारते हों या दक्षन गाजा की कैमप इसरेल सब को मल्बे में मिठाने की कोशिच में लगा हुआ है वे हवाले साथ नें कामत ताइरात अस्वाइलिये बिकस्फ मन्जिल अमा बिलॉफ इसरेल ने घाजा को पूरी तरह से खेड लिया है वो दक्षन से लेकर पश्चन और मद्ध घाजा में हमला कर रहा है नुसरा रफा से 32 किलोमेटर की दूरी पर है घाजा के हालत अब बहुत नाजुक है इसरेल अपने उपर हुए हमले का बदला लेने में पीछे नहीं हटेगा और शायद यही कारण है कि वो आम लोग और सैनिक में फ़र्ट नहीं कर पा रहा है इसरेल ने साफ कर दिया है कि वो जब तक हमास का नाम और शान नहीं मिटा देता तब तक वो शान्त नहीं बैखने बादा गाजा की हालत को देखते हुए मान भी अमदा कि तहत वहां लोगों के लिए रहात समझ नहीं पाँचाई जा रहा है ही है संयुत राज्ट के मुथाप घाजा में अकाल का ख़त्रा बढ़ रहा है और अगर हालात ऐसे ही रहे तो वहां लोगों को दाने दाने के लिए मौताज होना पड़ेगा और इसका बच्चों पर असर सबसे जादा होगा 78 दिन से जारी जंग में घाजा ने अब तक अपने 20,000 से जादा लोगों को खो दिया है और अभी भी वहां हमले थमने का नाम नहीं ले रही है IDF यानि इस्रेली डेफेंस फोर्स के प्रवक्ता की उससे कहा गया है कि घाजा में भारी मात्रा में हथियार है दाराज दोफा में हमारे सैनिकों ने ऑपरेशन के दौरान स्कूलों को स्कैन किया इस दोरान हमास की नौसेना कमांडो इकाई से सम्मंधिन रॉकेट उपकरा और दूसरे हत्यार पाए गया इस्रेली बलोने जमीनी योदिके दोरान हमास के एंटी टैंक मिसाईलों और रॉकेटों सहे लग भग 30,000 विस फोटक उपकरणों को भी नश्ट कर दिया है या उनको जब्द कर लिया है पर अब बड़ा सवाल है आगे क्या इस्रेल हमलों से घाजा के दुर्धशा करने में चुटा है और ऐसे में हमास का समर्थन करने वाले लोगों में गुस्सा उबाल पर है वो किसी भी हालत में नेतन्याहू को माफ नहीं करने की शबत ले रहे है उरी दुनिया में इस युद्ध को लेकर प्रदर्शन हो रहे है लोग घाजा के समर्थन में सड़कों पर उतर रहे है लोगों में युद्ध को लेकर गुस्सा है ये यमन है यहां लोग हज़ारों की संख्या में इसरी खिलाब प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ ही अमेरिका के खिलाब भी नारबाजी हो रही है वहीं जकार्ता में भी लोगों ने अमेरिकी म्बसी के बाहर खड़े होकर जम करना रिबाजी की और फेलिस्तीन का समधन किया इसरेल हमास युद्ध के दोरा पिछले 24 गंटे में मारे गया लोगों की बात करें तो यह आकड़ा करीब 200 के करीब है इसको लेकर अमेरिकी राश्टरपदी जो बाइडन ने इसरेली प्रधान मंतरी बेनमिन नेतनियाहू को फोन किया और हालातों के भारे में जानकारी ली है घाजा में इसरेल का अक्रमार्ण हाल के इतिहास में सबसे विनाशकारी सैन्न अभियानों में से एक रहा है जिसने घाजा के 2.3 मिलियन लोगों में से लगभग 85 फीजदी लोगों को बेघर होने के लिए मजबूर होना पड़ा है हमास के कर्टूतों का नुकसान आम फिलिस्तीनी मौत और तबाही के तोर पर पुगत रहा है इन हमास लड़ाकों की संख्या ज्यादा से ज्यादा 30 से 40 हजार बताई जा रही है लेकिन इनकी वज़ा से करीब 30 लाख के आबादी खून के आसूर हो रही है जिनका कोई कसूर नहीं है बच्च, महिलाओं की मौतों के खबर ने पूरी दुनिया को जड़ जोर कर रख दिया है लेकिन ना तो इस्रेल हमला करने से रुक रहा है ना सीस फार के लिए तयार है ना ही हमास प्रतिकार से रुकने वाला है इस वीज घाजा है जो जल रहा है दिन, हफ़े, महीने और अब तो साल बदलने जा रहा है झाल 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 थाना है कर दूबर झाल झाल